अगर आप rayta खाने के शौकीन हैं तो एक बार ये rayta भी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इस रायते की सबसे ज़्यादा खास बात है कि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और साथ ही साथ टेस्टी तो इतनी ज़्यादा लगेगी कि आप इसके आगे बाकी सारे रायते खाना भूल जाएंगे। बहुत ही अद्भुत है और बहुत ही ज़्यादा शाही लगता है देखने में। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है दही। तो यहाँ पर मैंने घर की दही ली है, एक कप के करीब होगा। जितना भी आपको rayta बनाना है उतना आप यहाँ पर दही ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे और उसके बाद यहाँ पर एक चम्मच हम चीनी डाल देंगे। चीनी डालने से rayta हमारा लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा और इसके अंदर खटास भी बिल्कुल नहीं आएगी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही के साथ में ही चीनी को। और आप देख सकते हैं हमारा ये जो दही है वो अभी तैयार हो गया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे एक पैन या फिर कढ़ाई और इसके अंदर एक बड़ा चम्मच तेल डाल देना है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब राई, यानी कि सरसों के दाने जो बारीक वाले आते हैं, और साथ में ही यहाँ पर मिला देंगे आधा छोटी चम्मच के करीब ही ज़ीरा। दो हरी मिर्च मैंने लिया है और एक लाल मिर्च डाली है। आप अगर तीखा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च यहाँ पर ज़्यादा भी ले सकते हैं और काट के डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को एक सेकंड के लिए भून लेंगे और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक बीट रूट यानी कि चुकंदर। तो मैंने एक चुकंदर लिया हुआ था, इसे धो के छील करके अच्छे से कद्दूकस कर लिया था। अब इसमें हमें कड़ी पत्ता ऐड करना है, तो कड़ी पत्ता हमें तेल में ही डालना था, फ़िलहाल मैं भूल गई थी इसलिए अभी ऐड कर रही हूँ। अब इसे हम इसी के साथ में जो है भून लेंगे। जैसा कि हम लौकी का rayta बनाते हैं तो लौकी को अच्छे से पका करके तभी उसका rayta बनाते हैं, लेकिन बीट रूट में ऐसा नहीं है क्योंकि बीट रूट को हम कच्चा भी खाते हैं लेकिन लौकी को कच्चा नहीं खा सकते हैं, इसलिए लौकी को पकाना पड़ता है। और बीट रूट को आप अगर नहीं भी पकाएंगे या फिर कच्चा भी यूज़ करेंगे तो भी ये rayta बहुत ही बढ़िया लगेगा खाने में। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे कितना पका करके रायते में यूज़ करना चाहते हैं। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर दो से तीन मिनट ही इसे पकाऊंगी और इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसके अंदर हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच के करीब ही कसूरी मेथी ली है, इसे हाथों से क्रश करके डाल देंगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे और इसी के साथ में एक छोटी चम्मच के करीब ही चीनी भी डाल देंगे। चीनी इसलिए डालेंगे क्योंकि जो rayta है इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है और चीनी डालने से, और जो हमारा rayta है वो लंबे समय तक खट्टा नहीं होता है। तो एक चम्मच मैंने इसमें चीनी डाली है और एक चम्मच ही दही में भी डाली है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लिया और गैस को यहाँ पर बंद कर देंगे। बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती ऐड कर देंगे और गैस बंद करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस थोड़ा सा इसे हमें इस तरह से मिलाने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे दही। तो दही जो हमने फेंट करके रखी हुई थी इसे हम इसके अंदर मिला देंगे और गैस यहाँ पर बंद ही रखना है, गैस को ऑन बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि दही फिर आपकी बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी।
तो बस अब सभी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ी सी गाढ़ी दही यूज करेंगे तो ये जो आपका rayta है ये और भी ज़्यादा बेहतरीन बनेगा, देखने में भी और खाने में भी। फ़िलहाल मेरे पास आज यही दही थी जो कि थोड़ी सी पतली थी, तो हमारा rayta जो है वो थोड़ा सा पतला हो गया है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। एक बार आप इस तरह से ये बीट रूट का rayta ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, यानी कि ये बीट रूट का rayta कैसा लगा खाने में। बहुत ही एकदम शाही लुक देता है दोस्तों और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। तो आप देख सकते हैं हमारा बीट रूट नाश्ता यानी कि rayta तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.